नमस्कार, मैं Anil Keshari about India channel में आपका स्वागत करता हूं। ABOUT INDIA Channel का वास्तविक उद्देश्य भारत की संस्कृति और विरासत को तर्क एवं विज्ञान की कसौटी पर जो है वह कसने का प्रयास है। और तर्क एवं विज्ञान के अंतर्गत हम लोग जो है इसके कुछ वैज्ञानिक पहलुओं की चर्चा कर रहे हैं, कुछ तार्किक पहलुओं की चर्चा कर रहे हैं और इससे आज की युवा पीढ़ी को परिचित कराने का प्रयास कर रहे हैं। इसी के अंतर्गत हम लोग श्रृंखला जो है वह चला रहे हैं, जिसमें भारत की जो परंपराएं हैं, जो मूल्य हैं, उसके अंतर्गत कुछ रीति रिवाज फॉलो किए जाते हैं, उनका क्या जो है अर्थ है, उनका क्या महत्व है। और उसमें आज हम लोग एक श्रृंखला लेकर आए हैं कि आखिर जो संख्या 108 है इसका क्या महत्व है। यानी आप जो है वह गौर करके देखते होंगे कि हिंदू धर्म के अंतर्गत 108 संख्या की बार-बार चर्चा होती है। 108 मंत्र पढ़ना है 108, इसके बाद जो है वह रुद्राक्ष की माला है तो 108, या फिर जो है वह किसी को दान देना है तो 108, कोई पाठ कराना है तो 108। आफ्टर ऑल ये 108 ही क्यों? निश्चित तौर पर मन में प्रश्न जो है वह उठना चाहिए। तो हम लोग इसके कुछ तार्किक और कुछ वैज्ञानिक पहलुओं की चर्चा करने जा रहे हैं आज की इस श्रृंखला में। तो आते हैं हम लोग, देखिए 108 का महत्व क्या है। तो सबसे पहले देखिए कि हिंदू धर्म में जो 108 है इसका बहुत महत्व है। जैसे जो है वो आप गौर करते देखिए कि माले की मनका जो होती है वो 108, ईश्वर का जो जाप करते हैं, किसी भी ग्रह जो है वह का जाप करना है, किसी ईश्वर का, विष्णु का जाप करना है, भगवान विष्णु का, भगवान शिव का, माँ दुर्गा का, तो 108 जो है। हवन जो है वह करने हैं तो हवन में मंत्र जो है वह 108 जो है वह करने हैं, ठीक है। इसके अलावा अगर भगवान शिव के नाम हैं तो 108 हैं, भगवान विष्णु के नाम हैं तो 108 हैं, माँ दुर्गा के नाम हैं तो 108 हैं, और एटसेट्रा। बहुत सारे देवी देवताओं के जो है वह 108 नाम हैं। बजरंग बली के भी 108 नाम हैं, गणेश के भी जो है भगवान गणेश के भी 108 नाम हैं। तो ये जो है वह आफ्टर ऑल ऐसे जो है वह रीति रिवाज बहुत सारे हैं जो 108 बार ही होते हैं। तो मन में निश्चित तौर पर प्रश्न जमना, जन्म लेना चाहिए कि 108 ही क्यों। आइए हम लोग जानने का प्रयास करें। ये देखिए रुद्राक्ष की माला भी है, इसमें भी आप गौर करके देखिएगा तो 108 ही जो है वह होते हैं रुद्राक्ष। तो आफ्टर ऑल स्फटिक की माला होती है तो उसमें भी 108 ही होते हैं। तो आफ्टर ऑल क्यों, आइए देखिए क्यों महत्वपूर्ण। हम लोग कुछ पॉइंट वाइज जो है वह लेकर चल रहे हैं और मैंने कहा तर्क और विज्ञान दोनों से की कसौटी पर जो है हम लोग कसने का प्रयास करेंगे। देखिए पृथ्वी के चारों ओर 27 नक्षत्र हैं। हालांकि नक्षत्र और राशि क्या होती है इसके बारे में एक सेपरेट वीडियो हमारे चैनल पर है, उसे आप देख सकते हैं। तो 27 नक्षत्र, नक्षत्र का मतलब जो है वह एक्चुअल में कॉन्स्टलेशंस, जिसे आज के युवा पीढ़ी कॉन्स्टलेशंस या तारामंडल समझते हैं, वो हैं। तो 27 नक्षत्र हैं और दिशा कितनी है तो 4 है। दिशा कितनी है? 4 है। तो 27 नक्षत्र चारों दिशाओं में फैले हुए हैं। 27 गुने 4 108।
ठीक है, अगला देखिएगा दूसरा कि पृथ्वी के चारों ओर 12 राशियां हैं। 12 राशियां जिसे हम लोग जो है वह मकर राशि, कर्क राशि, मिथुन राशि, सिंह राशि आदि, तुला राशि, ये सब जो है वह मेष राशि, वृश्चिक राशि जो है वह जानते हैं। ये राशियां भी क्या है? तो ये राशियां भी कॉन्स्टलेशंस हैं, यानी तारामंडल हैं, तारों का समूह। इसके बारे में भी सेपरेट वीडियो जो है वह पड़ा हुआ है हमारे जो है वह चैनल पर, वो आप देख सकते हैं। तो ये 12 राशियां हैं और हमारे जो है वह 9 ग्रह हैं। अब देखिए हमारे यहाँ जो नौ ग्रह की संकल्पना जब लाई गई तो उस नौ ग्रह के समय में तारा को भी जो है वह, यानी सूर्य एक तारा है, उसे भी ग्रह माना गया। तो ये तारा नाम जो है ये तो 1950 के बाद के साइंस की देन है ना। उसके पहले तो हमें ये पता ही नहीं था ना कि उपग्रह क्या है, और जो है वह मंगल ग्रह का जो उपग्रह है वो फोबोस और डिमोस कहलाता है, तो पता ही नहीं था। तो सबको ग्रह ही कहा जाता था, यानी चंद्रमा भी ग्रह, सूर्य भी ग्रह, और जो है वह जो हमारी पृथ्वी है वह भी ग्रह, सब ग्रह ही कहलाते थे। तो नौ ग्रह की संकल्पना जो है वह ली गई है, बारह राशियां, और बारह गुने नौ जो है एक सौ आठ। इसके बाद देखिए तीसरा, सूर्य एवं पृथ्वी के मध्य की जो दूरी है वह है 150.5 मिलियन, और सूर्य का जो व्यास है वह है 1.3927 मिलियन किलोमीटर। ये दोनों किलोमीटर में मैंने बता दिया। तो एक जो है वह पृथ्वी एवं सूर्य के मध्य की दूरी 150.5 और जो है वह सूर्य का व्यास 1.39 जो है वह 27, और इसको डिवाइड कीजिए तो संख्या आती है 108। संख्या क्या आती है? 108। इसके बाद आगे चलते हैं अब हम लोग सूर्य का व्यास, चौथा नंबर पॉइंट, सूर्य का व्यास। सूर्य का व्यास जो अभी बताया था 1.3927 किलोमीटर, और पृथ्वी का व्यास 12,756, और इसको जो है वह डिवाइड करते हैं तो डिवाइड करने के बाद आती है संख्या 109, जो 108 के करीब है। मैं ऐसा नहीं कर रहा हूं कि 108 है, 109 है। इसके बाद देखिए पांचवां, संस्कृत जो भाषा है जिसे विश्व के सभी भाषाओं की जननी मानी जाती है, संस्कृत भाषा विश्व के सभी भाषाओं की जननी मानी जाती है। हमारे यहाँ भारत में जितनी भी भाषाएं हैं सभी भाषाओं का विकास है वह संस्कृत से हुआ है। तो जो संस्कृत है, इस संस्कृत भाषा की वर्णमाला में देखें तो 14 शब्द जो है वह पुरुष जो है वह के होते हैं और 14 शब्द जो है वह स्त्री के होते हैं, अर्थात पुल्लिंग, और 14 शब्द स्त्रीलिंग। चौवन शब्द, सॉरी 14 मैं कह रहा था, सॉरी चौवन, fifty four, fifty four, fifty four, fifty four जो है वह पुल्लिंग और स्त्रीलिंग, और उसकी जो है वह टोटल जो है वह संख्या कितनी होती है? 108। अब संस्कृत भाषा का जो चौवन शब्द पुल्लिंग है वह भगवान शिव को समर्पित है, और चौवन शब्द जो स्त्रीलिंग है वह जो है वह देवी पार्वती को समर्पित है। तो इसकी संख्या, टोटल संख्या कितनी होती है? 108।
इसके बाद छठा जो है, हमारे यहाँ जो एक कल्पना है कि समुद्र मंथन हुआ था और समुद्र मंथन में देवी और देव और जो है दानव दोनों जो है वह हिस्सा लिए थे। तो जो समुद्र मंथन का जिक्र है, जो समुद्र मंथन हमारे पुराणों में जिक्र है, उसमें जो है वह चौवन देवों के भागीदारी की बात है और चौवन राक्षसों के भागीदारी, दानवों के भागीदारी की बात है और संख्या कितनी होती है? 108। भगवान शिव का अंक है 108। भारत में जो शास्त्रीय नृत्य है उस शास्त्रीय नृत्य में कुल मुद्राओं की संख्या जो है वह कितनी है, मुद्राएं जो है वह कितनी है? 108। यानी जो उनके भाव भंगिमा जो है वह होती है या जो डांस का जो है वह रूप होता है वह जो है उन मुद्राओं के रूप में जो है वह हम लोग देखते हैं तो वह 108। मानव जो है, मानव मन में भावनाएं यानी जैसे दुख है, सुख है, ये भावनाएं हैं। तो दुख, सख, सुख, हर्ष, विषाद जो है, उल्लास जो है, क्रोध, रौद्र, ये सब जो है वह क्या है? तो ये सारा जो है वो मन की भावनाएं हैं। ये मन की भावनाओं की संख्या भी कितनी है? तो 108। इसके बाद भगवान कृष्ण के अक्सर जो है वह गोपियों के साथ जो है वह नृत्य की चर्चा मिलती है, तो गोपियों का जो नाम मिलता है वह 108। इसके बाद देखिए एक जो है वह हमारे यहाँ एक्यूप्रेशर नाम का एक जो है वह अल्टरनेटिव साइंस जो है वह चलता है, जो आ, हमारे यहाँ दबाव बिंदुओं के ऊपर जो है वह दबाव डालकर जो है वह हमारी आ, उस आ, ये करते हैं, चिकित्सा करते हैं। तो ये जो चिकित्सा होती है एक्यूप्रेशर, तो ये जो एक्यूप्रेशर होती है ये प्रेशर पॉइंट्स पर होती है। तो मानव शरीर में जो प्रेशर पॉइंट्स हैं, प्रेशर पॉइंट्स जो हैं वो कितने हैं? तो 108। यानी जो अल्टरनेटिव जो है वो जो साइंस है वो भी बताता है कि मानव शरीर में प्रेशर पॉइंट्स कितने हैं, 108। हमारे यहाँ उपनिषद है, उपनिषद कितने लिखे हुए हैं? 108। अब जो है वो देखिए 108 का योग जो है अगर हम अंकों के दृष्टिकोण से करें, एक प्लस जीरो प्लस आठ तो नौ आता है, और ये जो नौ है इसे ब्रह्मा का अंक माना जाता है और ब्रह्मा ने सृष्टि की जो है रचना की थी, यानी 108 ब्रह्मा से भी जुड़ा हुआ है। और इसके अलावा भगवान विष्णु का जो दिव्य क्षेत्र है उसकी संख्या भी 108 है। अच्छा, हिंदू धर्म के में तो है, क्या हिंदू धर्म के बाहर भी 108 का महत्व है? तो है। जैसे हम बौद्ध धर्म की बात करें, जापान की बात करें, यहां पे भी 108 का जो है वो विशेष महत्व है। बौद्ध धर्म में जो है वह कई मंदिर हैं जिसमें जो है वह 108 सीढ़ियां रखी गई हैं। अब देखिए ये 12 राशियां जो है वह हैं, और ये 12 राशियां को मैंने बताया था, 12 राशियां और जो है वह उनका 9 ग्रह का जो गुणनफल है वह भी 108 जो है वह आता है। ये मानव शरीर के जो 108 जो है वह एक्यूपंचर पॉइंट्स जो है वह हैं वो यही हैं 108। मानव शरीर में 108 जो एक्यूपंचर के पॉइंट्स हैं, ये जो है वह इसका जो है वह डायग्राम दिया हुआ है। और आज के समय में देखिएगा कि एक जो है वह हमारे जीवन की रेखा है, और जीवन की रेखा है एम्बुलेंस, यानी एम्बुलेंस ना हो तो कई लोगों का जीवन खत्म हो जाए। तो यह जो जीवन रेखा है, इस जीवन रेखा की संख्या भी जो है वह कितनी है? 108। मैं अनिल केसरी आप सभी का धन्यवाद करता हूं। जय हिंद।